हेलो दोस्तों, The Study के यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने इंडो इस्लामिक स्थापत्य की पृष्ठभूमि, विशेषताओं और उसके विकास प्रक्रिया को समझा था। आज हम बात करेंगे इंडो इस्लामिक वास्तुकला शैली के अंतर्गत सल्तनत काल में कौन-कौन से स्थापत्यों का निर्माण करवाया गया। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक से। सल्तनत कालीन के दौरान स्थापत्य के विकास को दो चरणों में बांटकर समझा जा सकता है, जिसमें पहला चरण है साम्राज्यिक शैली में स्थापत्य तथा दूसरा चरण है प्रांतीय शैली में स्थापत्य। सल्तनतकालीन स्थापत्य के पहले चरण के दौरान साम्राज्यिक शैली के अंतर्गत निर्मित स्थापत्यों को दिल्ली के शासकों द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया। अर्थात इस अवधि के दौरान प्रत्येक शासक ने अपनी अपनी रुचि के अनुसार स्थापत्यों का निर्माण करवाया, हालांकि मूलतः संरचना एक जैसे ही बनी रही। आरंभिक मुस्लिम शासकों ने मस्जिद निर्माण को अधिक बढ़ावा दिया। दरअसल इसका कारण यह था कि मस्जिद विशाल आकार की वजह से सिर्फ इबादत गृह ही की नहीं होती थी, बल्कि पूरे मुस्लिम समाज के मिलने का केंद्र भी होती थी। तो चलिए बात करते हैं गुलाम वंश के दौरान वास्तुकला के क्षेत्र में कौन-कौन से स्थापत्यों का निर्माण हुआ। दरअसल भारत में सल्तनतकालीन स्थापत्य का विकास कुतुबुद्दीन ऐबक के काल से प्रारंभ होता है। इस काल में ही भारत में पहली मस्जिद का निर्माण कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के नाम से प्रारंभ हुआ, जो ग्यारह सौ संतानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा दिल्ली विजय के उपलक्ष्य में बनवाई गई थी। उसने लाल कोट के राजपूत किले और किला राय पिथौरा के अंदर सत्ताईस हिंदू एवं जैन मंदिरों को नष्ट कर उनके नक्काशीदार स्तंभ, सरदल, छत की पट्टियाँ जिन पर हिंदू देवी देवता बने थे आदि को इस मस्जिद के निर्माण में लगा दिया। इसमें पांच सुंदर मेहराबों वाली पत्थर की एक विशाल पंक्ति है। बीच का मेहराब सबसे ऊंचा है। इस मस्जिद की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि उसका उत्कृष्ट मकसूरा तथा उससे संलग्न किबला लिवान। इस मस्जिद में इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला की मजबूती तथा सौंदर्य की समन्वित विशेषता पहली बार उभर के आई। आगे ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने तुर्की विजय के प्रतीक के रूप में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के परिसर में कुतुब मीनार का निर्माण करवाया। दरअसल इसका निर्माण सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में करवाया गया था, जिसे अंततः उसके दामाद एवं उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने चार मंजिल तक बनवाया। इसे मस्जिद के पास में इसलिए बनवाया गया था ताकि मौलवी इसके ऊपर से नमाज के लिए अजान दे सकें। सन तेरह सौ तिहत्तर में बिजली गिरने से मीनार के ऊपर की दो मंजिलें नष्ट हो गईं। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी दो मंजिलों का पुनर्निर्माण करवाया तथा इनके ऊपर पांचवी मंजिल भी बनवाई। यह भारत की सबसे ऊंची मीनार है। इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर से किया गया है। ऊपर की मंजिलों में सफ़ेद बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है। इस मीनार का मुख्य आकर्षण इसके छज्जों को बनाने की कौशलतापूर्ण विधि में है। आगे इसकी मरम्मत सिकंदर लोदी व मेजर आर स्मिथ ने करवाई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक एक अन्य मस्जिद का निर्माण करवाया। दरअसल आपको बता दें, यहाँ चलने वाले ढाई दिन से उर्स के कारण इसका यह नाम पड़ा था। इसका निर्माण भी हिंदू मंदिर के विध्वंस से प्राप्त सामग्री से किया गया था। इसके स्तंभों में बेहतर नक्काशी का प्रयोग किया गया है। आगे इल्तुतमिश के काल से स्थापत्य का वास्तविक विकास प्रारंभ हुआ। इसके काल में बदायूं में निर्मित मस्जिद, नागौर का ऊंचा सिंह द्वार, सुल्तानगढ़ी का मकबरा तथा दिल्ली में उसके स्वयं के मकबरे उसकी स्थापत्य रुचि की झलक मिलती है। सुल्तानगढ़ी का मकबरा इल्तुतमिश ने अपने बड़े पुत्र नासिरुद्दीन महमूद की याद में 1231 ईस्वी में कुतुब मीनार के निकट बनवाया था, जो भारत में मकबरे का पहला उदाहरण है। एक गढ़ी की भांति इसके इर्द गिर्द दीवार का अहाता है, जिसके कोनों पर बुर्ज बने हैं और जमीन के नीचे अष्टकोणीय कब्रगाह है। इनमें से अनेक पत्थर के स्तंभ, नक्काशीदार सरदल एवं मूलतः मंदिरों में प्रयुक्त अन्य टुकड़े प्रयोग किए गए हैं। इल्तुतमिश ने अपने मकबरे का निर्माण 1235 ईस्वी में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के समीप करवाया था। यह मकबरा एक चौकोर भवन था, किंतु कोनों पर मेहराब एवं लटकने डालकर इसे अष्टकोणीय बना दिया गया, जिस पर एक गुंबद का निर्माण करवाया गया। इसमें अंदर से भरपूर नक्काशी की गई है, परंतु वास्तविक मेहराबों का निर्माण नहीं होने के कारण यह गुंबद ठहर नहीं सका। आगे कुतुब मीनार के परिसर में बलबन के काल में उसके मकबरे का निर्माण करवाया गया, जिसमें सर्वप्रथम वास्तविक मेहराब का रूप देखने को मिलता है। इस तरह हमने गुलाम वंश के दौरान हुए स्थापत्य निर्माण को देखा। आइए अब खिलजी वास्तुकला पर भी नज़र डाल लेते हैं। खिलजी वंश ने 1200 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक शासन किया एवं वास्तुकला की सेलजू शैली की स्थापना की। इस अवधि के निर्माण की प्रमुख विशेषता लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग था। इसके साथ ही मेहराबदार शैली ने इस अवधि में प्रमुखता पाई। सभी निर्माण कार्यों में जोड़ने वाली सामग्री के रूप में गारे का प्रयोग प्रमुखता से किया जाने लगा। वस्तुतः अलाउद्दीन खिलजी ने इस अवधि में अलाई दरवाजा, हौजे अलाई या हौज खास का निर्माण करवाकर सल्तनतकालीन स्थापत्य के विकास में अपना योगदान दिया।
1310 से 1311 ईस्वी के बीच निर्मित अलाई दरवाजे में लाल बलुए पत्थर का एवं संगमरमर का एक साथ प्रयोग किया गया। इसके साथ ही बेहद बारीक अलंकरण, खिड़कियों पर आले, घोड़े के नाल जैसे मेहराब, कमलकली जैसा अलंकरण इसकी प्रमुख विशेषताएं हैं। पहली बार वास्तविक गुंबद का स्वरूप अलाई दरवाजे में ही दिखाई देता है। यह एक ऐसा पहला स्थापत्य है जिसमें गुंबद परस्पर घाटी पत्थरों के सिद्धांत पर नहीं बना, अर्थात इस पद्धति में भवन जैसे जैसे ऊपर उठता जाता है वैसे वैसे उसका आकार छोटा होता जाता है, बल्कि इसमें गुंबद अरिये डांट पत्थरों के आधार पर बनाया गया है। इसके तीन प्रवेश द्वारों के मेहराब के निर्माण घोड़े की नाल की तरह है, जिनके भीतरी भाग को छोटे छोटे नुकीले कंगूरे से सजाया गया है। चौथी मेहराब का आकार कुछ असाधारण है। इसका कारण यह है कि इसका आधार त्रिदलीय प्रतीत होता है। यह वही शैली है जिसका चरमोत्कर्ष शाहजहां के स्थापत्य में देखने को मिलता है। इसके अलावा निजामुद्दीन औलिया के दरगाह पर बनी जमात खान मस्जिद तथा मुबारक शाह खिलजी द्वारा राजस्थान के बयाना में बनाई गई उखा मस्जिद भी खिलजी वास्तुकला के उदाहरण हैं। आइए अब तुगलक कालीन स्थापत्य पर एक बार नजर डालते हैं। तुगलक काल में सल्तनतकालीन स्थापत्य में व्यापक विकास देखने को मिलता है। इस काल के स्थापत्य को सल्तनतकालीन स्थापत्य के उत्कर्ष एवं पतन दोनों के रूप में देखा जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप स्थापत्य में सादगी की ओर लौटने की प्रवृत्ति विकसित हुई। इस काल के स्थापत्य की उल्लेखनीय विशेषता इसकी मोटी व ढलवा दीवारें हैं। इस पद्धति को सलामी कहा जाता है। यह पद्धति भवन को शक्ति व दृढ़ता प्रदान करती है। इस काल के स्थापत्य की दूसरी विशेषता थी मेहराब, सरदल तथा धारण के सिद्धांतों को मिश्रित करने का सुविचारित प्रयास। इस काल के आरंभिक स्थापत्य में तुगलकाबाद की गढ़ी तथा उसके साथ कृत्रिम झील के मध्य बने रास्ते से जोड़ा गया गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा शामिल है। तुगलकाबाद की गढ़ी या शहर का निर्माण गयासुद्दीन तुगलक द्वारा करवाया गया था, जिसमें बावन द्वार थे। यह दिल्ली का तीसरा नगर था। इस किले की दीवारों में ऊपरी तौर पर ही अभेद्यता दिखती है, जबकि इसके निर्माण का स्तर निम्न कोटि का है तथा हर जगह अनगढ़ पत्थरों की अधिकता है। ऐसा लगता है कि मंगोल आक्रमणों के खतरों की वजह से इसका निर्माण हड़बड़ी में किया गया था। तुगलकाबाद के मुख्य प्रवेश द्वार पर अनियमित पंचभुजाकार वाले गयासुद्दीन तुगलक के मकबरे में संगमरमर तथा लाल बलुआ पत्थर का मिला जुला प्रयोग किया गया है।
तथा मुख्य मेहराब में सजावट के लिए छोटे छोटे कंजगुड़ों का उपयोग किया गया है। दीवारों में स्पष्ट ढलान तथा श्रृंगारिक तत्वों का पूर्ण अभाव मकबरे को कठोरता प्रदान करता है। आगे मोहम्मद बिन तुगलक ने राय पिथौरा एवं सीरी को मिलाकर जहां पनाह नगर की स्थापना की। इस नगर के अवशेषों में सिंचाई की सुविधा के लिए सतपुला तथा सेना की गतिविधियां देखने के लिए बिजाई मंडल इमारत प्रमुख है। आगे फिरोज शाह तुगलक के काल में निर्माण कार्य तो बृहद पैमाने पर हुआ, परंतु उसमें कलात्मक का अभाव दिखता है। इस काल के स्थापत्य में भारी भरकम तथा भीड़ भाड़ वाली निर्माण शैली दिखाई देती है, जिसमें आरे तिरछे छज्जों, झरोखों, छतरियों तथा मंडपों का बाहुल्य है। फिरोजकालीन स्थापत्य का सुंदर रूप हौज खास के मदरसे तथा कोटला नामक किले में देखने को मिलता है। इसके साथ ही फिरोजकालीन मस्जिदों में एक नई शैली का समावेश किया गया, जिनमें मेहराबों द्वारा बनी दो कतारें हैं जो इमारत के मध्य में एक दूसरे को 90 डिग्री के समकोण पर काटती हैं। इस प्रकार इबादत की ओर जाने वाली पश्चिमी दीवार को तीन मुख्य प्रवेश द्वार एक दूसरे से जोड़ते हैं। यह डिज़ाइन जहां तुगलक शैली में नवीनीकरण को दर्शाती है, वहीं स्थापत्य को भारतीय जलवायु के अनुरूप ढालने का प्रयास करती है। संपूर्ण तुगलककालीन भवनों में अलंकरण का अभाव दिखता है, क्योंकि अनगढ़ पत्थरों से निर्मित दीवारों के ऊपर चूने के प्लास्टर की मोटी परत चढ़ाई जाती थी तथा उसे सफ़ेद रंग से रंग दिया जाता था। ऐसे में नक्काशी करना मुश्किल होता है। फिर भी फिरोज तुगलक के सभी भवनों में अलंकरण में कमल का प्रयोग हुआ है। इस काल में मकबरों में अष्टकोणीय तकनीक का भी प्रयोग किया गया है। ऐसा पहला उदाहरण फिरोज के वजीर खाने जहां तेलंगनी के मकबरे में देखने को मिलता है। इस मकबरे के चारों तरफ एक बरामदा बनाया गया है, जिसके ऊपर लंबे ढालू छज्जे निर्मित किए गए हैं ताकि धूप तथा बरसात से बचाव हो सके। छत के प्रत्येक कोने पर छतरियां बनाई गई हैं। ये दोनों विशेषताएं मूलतः गुजराती अथवा राजस्थानी वास्तुकला के समावेश को दर्शाती हैं। इस भवन में मेहराब के साथ साथ सरदल तथा धरन का भी प्रयोग किया गया है। इस डिजाइन तथा प्रवृत्ति को लोदी काल तक बनाए जाने वाले मकबरों में समुचित परिवर्तनों के साथ बारीकी से अपनाया गया है। इसके अलावा इस काल में फिरोज शाह का मकबरा, दरगाह हजारत, रोशन चिराग, निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह, अमीर खुसरो का मकबरा आदि स्थापत्यों के साथ साथ खिड़की मस्जिद, काली मस्जिद, संचार मस्जिद का भी निर्माण करवाया गया।
आइए अब बात करते हैं लोधी कालीन स्थापत्य की। सैयद तथा लोधी शासन के अंतर्गत राजनीतिक विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया को जो बढ़ावा मिला, उसकी अभिव्यक्ति समकालीन स्थापत्य में भी दिखाई देती है। सैयदों के काल में खिज्र खां ने दिल्ली में खिजराबाद एवं मुबारक शाह ने मुबारकाबाद का निर्माण करवाया। इस काल में अनेक स्थापत्य तत्वों का समावेश दिखाई देता है। पहली बार बड़ी संख्या में अमीरों द्वारा भवन निर्माण करवाया गया। अमीरों द्वारा निर्मित चतुर्भुजी मकबरों में सजावट के लिए टाइल्स का प्रयोग किया गया। गुंबदों के आधार पर कंगूरे तथा गुलदस्ते बनवाए गए तथा दरवाजों को मेहराबों का आकार देने के लिए छज्जों तथा कोष्ठकों का प्रयोग किया गया। मोट की मस्जिद इस शैली का उत्कृष्ट उदाहरण है। इसका निर्माण 1505 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने वजीर मियाँ भुइया ने करवाया था। यह मस्जिद चतुर्भुजी है, जिसमें पांच टाइम की नमाज प्रतीक पांच मेहराब हैं और यहाँ मेहराब निर्माण की कला पूर्णता के साथ है। इसके अलावा इस काल के वास्तुकला की प्रमुख विशेषता दोहरे गुंबदों का निर्माण था। यह शीर्ष गुंबद के अंदर एक खोखले गुंबद से मिलकर बना होता था। दरअसल इस नवीन शैली के पीछे के दो मुख्य कारण भी थे, जिसमें पहला यह था कि इसके संरचना को मजबूती देना और दूसरा था गुंबद की भीतरी ऊंचाई कम करना। सिकंदर लोदी का मकबरा इसका उत्कृष्ट उदाहरण है। यह अष्टकोणीय मकबरा एक वर्गाकार ऊंची चार दीवारी के प्रांगण में स्थित है। साथ ही इस काल की एक और विशेषता यह थी कि भवनों या मकबरों को ऊंचे चबूतरे पर निर्मित करना तथा उसके चारों ओर उद्यानों का निर्माण कराना, जिसे चार बाग शैली कहा गया। दिल्ली का लोडी गार्डन इस शैली का ही एक उदाहरण है। आगे शाहजहां के काल में इस शैली को चरमोत्कर्ष पर पहुंचाया गया। तो इस तरह हमने सल्तनतकालीन स्थापत्य की साम्राज्यिक शैली के विषय में जाना। तो दोस्तों, नेक्स्ट लेक्चर में हम इस काल की प्रांतीय शैलियों के विषय में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए thank you.